Hey there, subscribe to my channel and also press the bell icon to get the latest news updates and the notification.
PM Modi आज भी लखनऊ के दौरे पर रहेंगे, जहां वो 60,000 करोड़ की परियोजनाओं का शिलान्यास करेंगे। PM Modi ground breaking ceremony में हिस्सा लेंगे, जिसमें यूपी इन्वेस्टर समिट के दौरान साइन हुए एमओयू को धरातल पर लाने का काम होगा। सेरेमनी में अंबानी समेत कई बड़े उद्योगपति भी शामिल होंगे, जिन्होंने यूपी में इन्वेस्ट किया है। सूबे में पहली बार इतने बड़े स्तर एक साथ प्रोजेक्ट का शुभारंभ हो रहा है, तो वहीं मामले पर सियासत भी दिखाई दे रही है। गौर करने वाली बात यह है कि पीएम मोदी के यूपी में ताबड़तोड़ दौरे एक बड़ी रणनीति का हिस्सा है, क्योंकि बीएसपी और एसपी कार्यालय कार्यकाल में जितना निवेश हुआ है, योगी सरकार ने उससे ज्यादा का निवेश एक साथ करने का प्लान बनाया और शायद यही वजह है कि पीएम आज 60,000 करोड़ की योजनाओं का शिलान्यास एक साथ करेंगे, जिससे करीब 2 लाख युवाओं को रोजगार मिलने की उम्मीद है। सभी पार्टियों के सामने 2019 का मुकाबला सामने है, लिहाजा पीएम भी किसानों और महिलाओं के साथ युवाओं को रोजगार देने का देने पर फिर जोर देने लगे हैं। तो अपने लखनऊ दौरे के दूसरे दिन प्रधानमंत्री 29 जुलाई को लखनऊ में परियोजनाओं के लिए होने वाली भूमि पूजन समारोह में शामिल भी होंगे, जहां पीएम सुबह ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट पर राजधानी पहुंचेंगे और उसके बाद कार्यक्रम में हिस्सा लेने के लिए इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान की ओर रवाना होंगे। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान से हमारे संवाददाता रजनीश पांडे। रजनीश, कुछ ही देर में प्रधानमंत्री Narendra Modi वहां पर पहुंचने वाले हैं, क्या कुछ जानकारी है?
सुप्रिया, ये सरकार की बहुत बड़ी उपलब्धि है कि डेढ़ साल के कार्यकाल में साठ हजार करोड़ को तिरसठ साठ हजार करोड़ का निवेश होगा तिरासी परियोजनाओं पे।
जी।
कुल मिला के आ, इसका अगर आ, आ, हर एक चीज़ में चूंकि सियासत नहीं होती, विकास का मामला है, लेकिन चूंकि 2019 का लोकसभा चुनाव है तो लोग सियासी नज़रिए से भी लोगों ने देखना चालू कर दिया। बहुत बड़ी उपलब्धि है क्योंकि कुछ महीने पहले यहाँ पर इन्वेस्टर समिट हुआ था, तब से लगातार सियासी हमला जारी था कि सरकार ज़मीन पर कितना काम करती है, काम करती है कि नहीं, केवल इन्वेस्टर समिट तक ही यह समिट सीमित रह जाएगा। लेकिन जितना तेज़ी से सरकार ने इस पर काम किया, सही चीज़ है कि सरकार का काबिल तारीफ काम किया है। और आज मोदी आएंगे ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पर अमौसी एयरपोर्ट और यहाँ रहेंगे और वो सारी परियोजनाओं का शिलान्यास करेंगे। सबसे बड़ी चीज़ है कि लखनऊ में एक साथ इन्वेस्टर समिट के बाद, हालांकि पहले के भी सरकारें काम किया करती थी, लेकिन जिस रेशियो में इस सरकार ने काम किया है, मैंने पहले ही कहा कि लगातार यहाँ पे अंबानी से लेके कुमार मंगलम बिगड़ कुमार मंगलम, वो सारे बड़े उद्योगपति रहेंगे जिनको एक यहाँ पे आइकॉन माना जाता है।
जी। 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 जी रजनीश, साथ ही जैसे इन्वेस्टर समिट तो होनी ही है, तमाम बड़े उद्योगपति भी यहां पर शामिल होंगे, क्योंकि जिस तरह से कुछ ही देर में प्रधानमंत्री Narendra Modi वहां पर पहुंचने वाले, लेकिन इसी के साथ यहां पर सियासत भी दिखाई देने को मिल रही है, क्योंकि गौर करने वाली बात यह है कि पीएम मोदी के यूपी में ताबड़तोड़ दौरे एक बड़ी रणनीति का भी हिस्सा माना जा रहा है।
मैंने सुप्रिया पहले ही आपसे कहा था, हर एक चीज़ का सियासी मायने नहीं निकाला जाता है। आज विकास की बातें होगी, आज यहाँ पे साठ हज़ार करोड़ का परियोजनाओं का शिलान्यास होगा, जिसमें दो लाख युवाओं को रोजगार मिलेगा।
जी।
तो कुल मिला के आज हम लोग सेरेमनी का आप अपने दर्शकों से रूबरू कराते रहेंगे कि कब कब किस प्रोजेक्ट का शिलान्यास हुआ, उसमें कितना निवेश होगा, किस कंपनी का कहाँ पे प्रोजेक्ट लगने हैं और कि और नौजवानों को इसमें कितना लाभ मिलेगा।
जी। जी।
मैंने पहले ही कहा कि दो लाख युवाओं को रोजगार मिलेगा।
जी।
तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से BJP ने संकल्प पत्र में घोषणा किया था और जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में लगातार बेरोजगारी है, यहाँ के लोग बाहर काम करने जाते हैं, तो जाहिर सी बात है कि अगर यहाँ रोजगार मिल जाएगा, यहाँ उद्योग रहेगा, तो उत्तर प्रदेश के लोग उत्तर प्रदेश में रह के अपना विकास करेंगे।
जी शुक्रिया रजनीश हमारे साथ इस खबर पर जुड़ने के लिए। साथ ही पल पल की अपडेट आपसे हम इस खबर पर लेते रहेंगे। तो बता दें कुछ ही देर में प्रधानमंत्री Narendra Modi इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में पहुंचने वाले हैं, जहां वो साठ हजार करोड़ की योजनाओं का शिलान्यास करेंगे। ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट तक उनके पहुंचने की वहां पर उम्मीद जताई जा रही है। इसी के साथ पीएम भी किसानों और महिलाओं के साथ युवाओं को रोजगार देने देने की बात करेंगे। तो कुछ ही देर में प्रधानमंत्री Narendra Modi इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में पहुंचने वाले हैं। बता दें प्रधानमंत्री Narendra Modi का दौरे का आज ये दूसरा दिन है।